नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में DELHI METRO और BSNL में आया हुआ रिजोनेंट सर्किट का कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, when XL inductive reactance is equal to capacitive reactance XC। जब XC और XL इक्वल होते हैं, बराबर होते हैं, तब impedance is equal to resistance होता है, या impedance is equal to capacitive reactance होता है, या impedance is equal to inductive reactance होता है, या none of the, none of these. तो इसका आंसर होगा जब इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस दोनों इक्वल होते हैं तब impedance is equal to resistance होता है। Option number A is the correct answer. तो देखो कैसे होता है, इंपिडेंस इज इक्वल टू क्या होता है, impedance is equal to resistance का square plus XL means inductive reactance minus capacitive reactance XC का स्क्वायर का होल रूट ओवर, ये होता है हमारा इंपिडेंस का फॉर्मूला। लेकिन क्वेश्चन में है इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस दोनों इक्वल हैं, तो दोनों को अगर माइनस करेंगे तो जीरो मिलेगा। तो उसके बाद क्या होगा, देखो आर स्क्वायर का रूट ओवर ही रहेगा, उसके बाद आर स्क्वायर रूट ओवर ये होता है आर, तो इसीलिए impedance is equal to R, option number A is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the phenomenon of resonance is used in. देखो जो चाहे वो सीरीज RESONANCE हो या पैरेलल RESONANCE हो, ये RESONANCE फेनोमेनन, फेनोमेनन हम कहाँ पर यूज करते हैं, रेडियो में या कैपेसिटर में या ट्रांसफार्मर में या एम्पलीफायर में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये BSNL में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखो जो RESONANCE फेनोमेनन होता है उसको हम रेडियो में यूज करते हैं। Option number A is the correct answer, very very important question. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in a series RLC circuit magnitude of resonance frequency can be change, can be change by changing the value of. देखो एक सीरीज RESONANCE RLC circuit का जो रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी होता है उसका वैल्यू को चेंज करने के लिए इनमें से हम किसका वैल्यू को चेंज करना, करना होगा, रेजिस्टेंस का वैल्यू को चेंज करने से रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू चेंज होगा, या इंडक्टेंस का वैल्यू को चेंज करने से, या कैपेसिटेंस का वैल्यू को चेंज करने के करने से, या इंडक्टेंस और इंडक्टेंस या कैपेसिटेंस किसी एक का वैल्यू चेंज करने से रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू चेंज होगा। तो इसका आंसर होगा option number D is the correct answer. क्योंकि देखो जो रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो one by two pi, one by two pi into inductance into capacitance का रूट ओवर, ये होता है फॉर्मूला। अगर हमें इस रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू को चेंज करना होता है तो हम इंडक्टेंस का वैल्यू को चेंज कर सकते हैं या कैपेसिटेंस वैल्यू किसी, तो ऑप्शन नंबर डी चाहे एल या सी किसी एक का वैल्यू चेंज करने से हमें रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू चेंज होता है। तो option number D is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the dynamic impedance of a parallel RLC circuit resonance is. देखो एक पैरेलल आरएलसी रिजोनेंट सर्किट का जो डायनामिक इंपिडेंस होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, सी बाई एल आर होता है, या एल बाई सी आर होता है, या आर बाई एल सी होता है, या आर एल सी होता है। तो इसका आंसर होगा, होगा L by R C, this is the correct answer. तो ये देखो ऑप्शन नंबर बी एक Parallel RLC circuit resonance circuit का जो डायनामिक इंपिडेंस होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, inductance divide by capacitance into resistance L by C R. Option number B is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है an RLC series circuit is resonating at 150 hertz, its impedance at 50 hertz में क्या होगा। देखो जो रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी है इधर क्वेश्चन में है 150 हर्ट्ज है रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी, तो 50 हर्ट्ज में क्या होगा, ये, ये जो सर्किट होता है ये इंडक्टिव सर्किट जैसा बिहेव करेगा या कैपेसिटिव नेचर होगा या रेजिस्टिव नेचर होगा या depend on RLC element value के ऊपर डिपेंड करेगा। तो इसका आंसर देखो, ये सीरीज सर्किट है, सीरीज रिजोनेंट सर्किट है, तो सीरीज रिजोनेंट सर्किट में क्या होता है, अगर फ्रीक्वेंसी रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी से कम होता है तो सर्किट एक कैपेसिटिव जैसा बिहेव करता है। तो option number B is the correct answer. और अगर ये जो फ्रीक्वेंसी है ये रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होता है, मीन्स 150 हर्ट्ज से ज़्यादा होता तो ये इंडक्टिव जैसा बिहेव करता है, ये हमारे सीरीज रिजोनेंट सर्किट में होता है। और अगर ये पैरेलल रिजोनेंट सर्किट होता है तो इसका जस्ट ऑपोजिट होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, option number B is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the current in an RLC series circuit at resonance. देखो एक आरएलसी सीरीज सर्किट जो होता है, रिजोनेंट सर्किट जो होता है, उसमें करंट का वैल्यू क्या होता है, मैक्सिमम होता है या मिनिमम होता है या इन्फिनिटी होता है या जीरो होता है। तो देखो इसका आंसर होगा एक आरएलसी सीरीज सर्किट में करंट का वैल्यू क्या, आरएलसी सीरीज रिजोनेंट सर्किट में करंट का वैल्यू मैक्सिमम होता है। Option number A is the correct answer. क्योंकि देखो जो जेड होता है इंपिडेंस, उसका वैल्यू बराबर आर के साथ होता है, मीन्स इंपिडेंस का वैल्यू कम होता है। अगर इंपिडेंस का वैल्यू मिनिमम रहेगा तो करंट का वैल्यू ऑटोमेटिकली मैक्सिमम रहेगा, क्योंकि इंपिडेंस ही एसी सर्किट में करंट को अपोज करता है। तो इसीलिए करंट का वैल्यू क्या होगा, मैक्सिमम होगा। Option number A is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है at parallel resonance condition the power factor. देखो एक पैरेलल रिजोनेंस सर्किट में जो रिजोनेंस कंडीशन में उसका पावर फैक्टर का वैल्यू जीरो लैगिंग होगा या यूनिटी होगा या 0.8 लैगिंग होगा या 0.8 लीडिंग होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखो ये बहुत सारे एग्जाम में आ चुका है ये वाला क्वेश्चन। तो देखो चाहे वो सीरीज रिजोनेंस सर्किट हो या पैरेलल रिजोनेंस सर्किट हो, उसका पावर फैक्टर यूनिटी ही होगा, एक ही होगा। तो option number B is the correct answer. और ये बहुत सारे एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है a series RLC circuit supply by an AC voltage 50 hertz, 50 volt. देखो ये 50 वोल्ट से सप्लाई वोल्टेज है। What is the value of current, RMS current का वैल्यू कितना रहेगा अगर ये रिजोनेंस, ये सर्किट रिजोनेंस कंडीशन में होगा और उसका रेजिस्टेंस का वैल्यू टेन ओम, टेन ओम होगा, इंडक्टेंस का वैल्यू 10 मिली हेनरी होगा और कैपेसिटेंस का वैल्यू 10 माइक्रोफाराड होगा। तो देखो ये सर्किट रिजोनेंस सर्किट है। रिजोनेंस मीन्स क्या होगा, एक्सएल और एक्ससी दोनों बराबर होंगे, मीन्स दोनों को आपस में कैंसिल करेंगे। तो रहता है कौन, सिर्फ रहता है सिर्फ आर ही रहता है। तो आई का फॉर्मूला क्या है, करंट, इधर हमें पूछा गया है करंट का वैल्यू, करंट का वैल्यू पूछा गया है तो I is equal to क्या होता है, वोल्टेज बाई रेजिस्टेंस होता है। तो वोल्टेज का वैल्यू कितना है, 50 वोल्ट। ये देखो ये वोल्टेज का वैल्यू 50 वोल्ट और रेजिस्टेंस का वैल्यू सिर्फ, क्योंकि एक्सएल एक्ससी दोनों कैंसिल होंगे, सिर्फ रेजिस्टेंस ही रहेगा, तो रेजिस्टेंस का वैल्यू 10 है, तो इसको कैंसिल करने से हमें 5 एम्पियर मिलेगा। यह होता है हमारा five option number B is the correct answer जब एक ये RESONANCE CIRCUIT होता है, तो option number B is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है for frequency below the resonant frequency of a parallel LC circuit behave as a. देखो मैंने अभी बताया, अगर रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू जो रेजिस्टेंस जो होता है अगर कम रहेगा, रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी का वैल्यू से अगर वैल्यू कम रहेगा तो क्या होता है, वो सर्किट कैपेसिटिव होता है, और ज़्यादा रहेगा तो इंडक्टिव रहेगा, सर इंडक्टिव नेचर रहता है, वो होता है सीरीज सर्किट में। लेकिन ये पैरेलल में होता है तो पैरेलल में जस्ट अपोजिट होता है, तो बिलो मीन्स कम है तो ये हमारा इंडक्टिव जैसा नेचर होगा, ये सीरीज रिजोनेंट का जस्ट अपोजिट होता है। तो option number A is the correct answer. जब फ्रीक्वेंसी रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी से कम होता है पैरेलल सर्किट में तो वो एक इंडक्टिव सर्किट जैसा, इंडक्टिव लोड जैसा बिहेव करता है। Option number A is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है at resonance in series RLC circuit the apply voltage equal to dash voltage drop. देखो जब एक आरएलसी सीरीज सर्किट में RESONANCE कंडीशन में होता है, मान लो ये हमारा एक रजिस्टर है, यह इंडक्टर है और ये कैपेसिटर है, दोनों सीरीज में है, तो ये हमारा एक मान लो RESONANCE CIRCUIT मीन्स एक्सएल और ये एक्ससी दोनों इक्वल है, आपस में कैंसिल होते हैं। तो इस कंडीशन में जो वोल्टेज ड्रॉप होता है वो सिर्फ रेजिस्टर में ही होगा, क्योंकि ये एक्सएल और एक्ससी ये आपस में कैंसिल होते हैं, तो इसमें कोई भी वोल्टेज ड्रॉप नहीं होता है, सिर्फ रेजिस्टर में ही वोल्टेज ड्रॉप होता है और यही हमारा अप्लाई वोल्टेज के साथ बराबर होता है। तो option number A is the correct answer. Inductive नहीं होगा, रिएक्टिव नहीं होगा, कैपेसिटिव नहीं होगा। Option number A is the correct answer. और आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।